Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे आलू के पराठे। इसलिए हमने तीन उबले हुए आलू लिए हैं। एक प्याज और आधा बीटरूट को मैंने ग्राइंडिंग कर लिया है और आधा नींबू, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम आलू को ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। ये हाथ में भी कर सकते हो, लेकिन हाथ में करने से थोड़ा गुटलिया रह जाता है, इसलिए हम ग्रेटर से ही करेंगे तो हमारा पराठा अच्छा बनेगा। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इसके बाद हम डालेंगे हमारा कलरफुल पेस्ट, जो हमारा पराठे को एक नया लुक दे। बच्चों को भी पसंद होता है कुछ नया खाना, इसलिए हम कुछ नया बनाएँगे आज। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच खाने का सोडा, मीठा सोडा। अब नींबू को उसमें निचोड़ देंगे। देखो कैसे बबल्स आ रहा है, इससे हमारा पराठा अच्छे सॉफ्ट बनेगा। ये बहुत टेस्ट भी लगता है। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। आप लोगों को ये अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अब इसमें डालेंगे दो कप गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा से हम पराठा बनाएँगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। इसको अच्छे से मिला के एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। हमारा डो बन चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे फिर से और आधा घंटा के लिए इसको रख देंगे ताकि ये अच्छे से आपस में मिल जाए। अब आधा घंटा हो चुका है। हम इसका छोटा छोटा लइया निकाल लेंगे और बेलन की मदद से थोड़ा आटा छिड़केंगे और अच्छे से गोल गोल रोटियाँ बेल लेंगे। इसको हम थोड़ा मोटा रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, नहीं तो ये अच्छा नहीं बनता है। अब तवा गरम हो चुका है। अब हम पराठा को इसमें सेकेंगे अच्छे से। चारों तरफ ऑयल ग्रीस कर लेंगे। आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं, आपको जो पसंद लगे वही लगाइए। और दोनों तरफ अच्छे से ग्रीस कीजिए और लाल होने तक सेक लीजिए।
देखिए हमारा पराठा कैसे अच्छा दिख रहा है और फूल भी रहा है। दिख रहा है ना कुछ नया अलग लुक। देखो अब ये कैसा पूरा लाल हो चुका है। ये बहुत अच्छा लगता है। आपको जो अच्छा लगे सब्जी के साथ या चटनी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आता है क्योंकि ये कुछ नया कलर का है। अब हम इस सारे पराठे को ऐसे सेक लेंगे और सर्व करेंगे। हमारा पराठा रेडी हो चुका है। Thank you for watching.